नमस्कार दोस्तों, 25 दिसंबर 2020 के daily burning news current affairs discussion में आपका स्वागत है। सबसे पहले आप सबको मैरी क्रिसमस। 25 दिसंबर है आज, तो वैसे तो मैं आपको बता दूं कि ये जो वीडियो है ये मैं 25 दिसंबर की सुबह लगभग 2 या 2:30 बजे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। रीज़न बीइंग कि जिस समय पे वीडियो आपके सामने आएगी उस समय पे मैं ट्रेवल कर रहा हूँ, तो ऑब्वियसली बात तो सुबह उठ के नहीं मना सकता। बट आप सबको मैरी क्रिसमस दोस्तों। एक रेजोल्यूशन लीजिए, अपनी पढ़ाई अच्छे से करिए, जल्दी ही न्यू ईयर आने वाला है तो अपने टारगेट्स को स्टेडफास्ट करिए, अपने जो आपका एम है उसको स्टेडफास्ट करिए और पढ़ाई करते रहिए। पहली न्यूज़ जो हम देखेंगे, parliament's dissolution Nepal's Indian matter, internal matter. ये किसने बोला है? इंडिया ने। देखिए, नेपाल में पार्लियामेंट का डिसोल्यूशन हुआ है। नेपाल के अंदर एक बहुत बर्निंग मुद्दा, ऑब्वियसली बात है, बर्निंग मुद्दा है। नेपाल के अंदर डेमोक्रेसी अभी भी इन्फेंट मोड में है, पूरी तरीके से डेमोक्रेसी नहीं आ पा रही। मोनार्की के बाद कॉन्स्टिट्यूशंस बदलते भी बदलते चले जा रहे हैं और जो सरकारें बन रही हैं वो कोalition की सरकारें हैं, कोई स्टेबिलिटी नेपाल की पॉलिटिक्स में नहीं आ पाई। 2017 में जब भाई प्रचंड और कोपी केपी शर्मा ओली ने मिलकर एक सरकार बनाई, अब प्रचंड जब प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते थे, केपी शर्मा ओली ने बनने नहीं दिया, सरकार गिर गई। केपी शर्मा ओली ने बोला मैं प्राइम मिनिस्टर नहीं तो तुम भी प्राइम मिनिस्टर नहीं, मैं डिसॉल्व कर रहा हूं, फिर से इलेक्शन। ठीक है, तो भाई यहाँ पे इंडिया क्या बोल रहा है? एमईए के मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के जो स्पोक्स पर्सन है अनुराग श्रीवास्तव, उन्होंने ये बोला है कि नेपाल में जो भी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हो रहे हैं they are internal matters of Nepal, और नेपाल उनको अपने डेमोक्रेटिक प्रोसेस से निपटाएगा। हम एक नेबर हैं, एक वेल विशर है नेपाल के, और हम नेपाल के और उसके लोगों की मदद करेंगे ताकि वो पाथ ऑफ पीस, प्रॉस्पेरिटी और डेवलपमेंट पे चले। ठीक है भाई, ये सब बातें हो गई हैं। India statements has come a day after constitution bench of Supreme Court of Nepal takes up writ petitions that have challenged Prime Minister Oli actions. Nepal में बहुत सारे रिट पिटीशन डाले गए हैं उनकी सुप्रीम कोर्ट में कि जो प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली जी ने डिसाइड किया कि नए इलेक्शंस करवाओ, क्या ये सही है, क्या ये सही नहीं है। देखिए बहुत सी बातें हैं। नेपाल भी एक डेमोक्रेसी है, क्या सरकार को बिना गिराए, या फिर आप कह सकते हो कि टू बी प्रिसाइज, क्या इलेक्शंस को बिना कंडक्ट करवाए कोई और प्रधानमंत्री बन सकता था, क्या कोई और कोalition बन सकता था? ये सोचने वाली बात है। केपी शर्मा ओली अपनी प्रधानमंत्री की सीट से नीचे उतर के किसी और को प्रधानमंत्री बनने देना चाहते नहीं, तो वो पुष्प कुमार दहल प्रचंड प्राइम मिनिस्टर बन जाए, ये केपी शर्मा ओली को मंजूर नहीं है। तो उन्होंने क्या किया, पार्लियामेंट को डिसॉल्व कर दिया। तो क्या पार्लियामेंट को डिसॉल्व करना सही था? ये यहाँ पे एक बहुत बड़ा सवाल है और ये चैलेंज आएगा सुप्रीम कोर्ट के सामने। ठीक है भाई, जनरल स्टडीज पेपर 2 की एक इंफॉर्मेशन है, हालांकि बहुत ही कॉमन न्यूज हो गई है अब तो ये। फिर अगला है Ladakh Tso Kar wetland complex, India forty second Ramsar site. यहाँ पे पहले आपको दो तीन चीजें बता दूं।
मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, ये है list of Ramsar sites in India. सबसे पहले तो आप इस वीडियो को देख लीजिए जाके कि रामसर साइट्स कौन कौन सी इंडिया में। उसके बाद रामसर कन्वेंशन क्या है और मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड क्या है, इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना चुका हूं, तो आप ये देख सकते हैं। रामसर कन्वेंशन मेरे नाम के साथ सर्च मार दीजिए या मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड मेरे नाम के साथ सर्च मार दीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगी। और फाइनली एक और video water wetlands. Environment and ecology में मैंने बहुत से बेसिक टॉपिक्स को बहुत आसान भाषा में समझा रखा है, तो अगर आप इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में जाइए, आपको काफी वीडियोस मिलेंगी। ठीक है, तो ये तीन वीडियो जरूर देख लीजिए। वेटलैंड्स क्या होते हैं, वेटलैंड्स के प्रोटेक्शन के लिए क्या-क्या किया गया है दुनिया भर में, रामसर कन्वेंशन क्या है, इंडिया में रामसर साइट्स का क्या कंसेप्ट है, मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड क्या है, वेटलैंड एक्चुअली में होता क्या है, इन सब चीजों के बारे में बता रखा है। और इंडिया में कौन-कौन सी रामसर साइट है ये भी बता रखा है। अभी इंडिया की रामसर साइट में एक और साइट जुड़ गई है, फोर्टी सेकेंड रामसर साइट इंडिया की कौन सी है, Tso Kar wetland complex. Tso Kar wetland complex कहाँ पे? यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख, और यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख की सेकेंड रामसर साइट है। यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख की अगर बात की जाए तो छह प्रायोरिटी वेटलैंड्स हैं यहाँ पे। एक है त्सो मोरीरी, एक है त्सोकार, एक है पैंगोंग सो, एक है हानले, एक है चुशुल इन लेह डिस्ट्रिक्ट और रुंगदुम है इन कारगिल डिस्ट्रिक्ट। तो ये जो त्सो मुरी है ना, इसको डेजिग्नेट किया गया है रामसर साइट। ये पहले से डेजिग्नेटेड थी त्सो मुरी, और अब कौन सी रामसर साइट बन गई है? त्सोकार। त्सोकार की बात की जाए तो this is located in a high altitude wetland complex. इसमें दो मेन बॉडीज हैं, एक है स्टार्ट सपुक्सो, एक है सोकार। स्टार्ट सपुक्सो एक फ्रेश वाटर लेक है 438 हेक्टेयर्स की, लेकिन जो सोकार लेक है ये एक हाइपर सलाइन लेक है, सलाइन लेक है 1800 हेक्टेयर की, बहुत बड़ी लेक है, इसलिए इसलिए यहाँ पे इसको रामसर साइट बनाया गया है। और एक और रीजन है, देखिए त्सोकार जो बेसिन है this comes in A one category important bird area. Bird life international के हिसाब से A one category important bird area. अब आप बोलोगे इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया क्या होता है, तो बेसिकली बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के हिसाब से important bird area is an area identified internationally by a set of criteria for the conservation of bird population. Bird population के कंजर्वेशन के लिए कुछ सेट नॉर्म्स डिसाइड कर रखे हैं किसने, बर्ड लाइफ इंटरनेशनल ने। तो उस सेट नॉर्म्स के हिसाब से इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया को अलग-अलग कैटेगरी में बांटा जाता है और इसकी ए वन कैटेगरी में आता है त्सोकार बेसिन। ठीक है भाई, दुनिया भर में 12,000 इंपॉर्टेंट बर्ड एरियाज हैं। ठीक है भाई, ओके। उसके बाद सेंट्रल एशियन फ्लाईवे में एक की स्टेजिंग साइट है क्या, Tso Kar basin. Central Asian flyway मतलब साइबेरिया से या सेंट्रल एशिया से जो बर्ड्स उड़ती हुई साउथ में जाती हैं वो इंडिया से जब पास होती हैं ना तो वो लद्दाख के त्सोकार बेसिन में रुकती हैं। आप ये भी बोल सकते हो कि this is one of the most important breeding areas of black necked cranes in India. तो ब्लैक नेक्ड क्रेन्स के लिए भी एक इंपॉर्टेंट ब्रीडिंग एरिया है ये त्सोकार बेसिन। तो Tso Kar basin is an important wetland complex और अब ये स्पेसिफिकली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसकी फोर्टी सेकेंड रामसर साइट डेजिग्नेट कर दिया गया और ऑब्वियसली बात है अब यहाँ पे टूरिज्म भी काफी बढ़ जाएगा। लद्दाख में जो लोग जाते हैं ज्यादातर पैंगोंग सो देख के आ जाते हैं वापस, अब वो ये लेक भी देखने जाएंगे। ये जो लाल रंग का पॉइंट दिख रहा है ये दिखा रहा है कि लद्दाख में कहाँ पे पड़ती है ये लेक। ठीक है, एसोसिएटेड वीडियोस भी देख लीजिएगा। जनरल स्टडीज पेपर टू में conservation, environmental pollution and degradation, environmental impact assessment में ये न्यूज आपके काम आएगी। फिर नेक्स्ट बात करते हैं more than hundred kill in latest ethnic massacre in Ethiopia. देखिए इथोपिया के हालात बहुत ज्यादा खराब चल रहे हैं और कहीं ना कहीं इन खराब हालातों के लिए किसको रिस्पॉन्सिबल माना गया है? अबे अहमद को रिस्पॉन्सिबल माना गया है, जो कि प्राइम मिनिस्टर है इथोपिया के। अब ये बोल देना कि सिर्फ अबे अहमद ही रिस्पॉन्सिबल है, ऐसा नहीं है दोस्तों। देखिए ये जो ये आपकी इथोपिया की सोसाइटी है ना, ये बहुत ही ज्यादा एथनिक सोसाइटी है। यहाँ पे ट्राइब्स हैं जिनको आप कह सकते हो कि एथनिसिटी के बेसिस पे डिसाइड किया गया है, मतलब अलग-अलग किया गया। तो ये जो ट्राइब्स है ना दोस्तों, ट्राइबल कल्चर बहुत चलता है आपका इथोपिया के अंदर। जैसे इंडिया में कास्ट है, रिलीजन है, तो इंडिया में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, तो अलग-अलग रिलीजन है। अब रिलीजन के नाम पे तो पूरा पूरा देश ही बट गया। इथोपिया में उसी प्रकार से अलग-अलग ट्राइब्स है। ठीक है भाई, तो रोमो अलग ट्राइब है, अहमरास अलग ट्राइब है, तिग्रे अलग ट्राइब है। तो अगर आपको इथोपिया के बारे में जानकारी चाहिए कि भाई उनका डेमोग्राफिक किस डेमोग्राफिक किस हिसाब से बटी हुई है, अबे अहमद का क्या रोल रहा है, टीपीएलएफ नाम की चीज क्या है, एथनो फेडरलिज्म का कंसेप्ट क्या है, history of Ethiopia, what's happening in Ethiopia, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं। तो इथोपिया मेरे नाम के साथ यूट्यूब में सर्च मार दीजिए, आपको ये वीडियो मिल जाएगी। आप इस वीडियो को देख लोगे तो काफी आपको चीजें समझ में आ जाएंगी, बैकग्राउंड समझ में आ जाएगा, तो ये न्यूज आपको समझ में आएगी। प्लीज भाई इथोपिया का नक्शा देख लेते हैं। तो इथोपिया ईस्टर्न अफ्रीका में पड़ता है। ये इथोपिया का मैप है। नॉर्थ में देख लीजिए एरिट्रिया है। एरिट्रिया पहले इथोपिया का पार्ट हुआ करता था, फिर एरिट्रिया अलग हो गया इथोपिया से। ये जो तिग्रे रीजन है आपका इथोपिया का, ये आज भी इरिट्रिया को इथोपिया में मिलाना चाहता है, बट कहीं ना कहीं अबे अहमद ने कह दिया कि ठीक है, हम एरिट्रिया से रिश्ते अलग कर रहे हैं, अच्छे कर रहे हैं, एरिट्रिया अलग हो चुका है। कहीं ना कहीं तिग्रे पीपल को सूडान की जो बाउंड्री है, बाउंड्री में जो लोग रहते हैं, जो लोकल गवर्नमेंट, उसका सपोर्ट है। अगर आप इथोपिया की बात करें तो नॉर्थ में इरिट्रिया के बॉर्डर, आपका वेस्ट में सूडान का बॉर्डर, इस तरफ साउथ सूडान, मतलब कि आप कह सकते हो नॉर्थ वेस्ट में सूडान और साउथ वेस्ट में साउथ सूडान, ईस्ट में सोमालिया और साउथ में केनिया। तो यहाँ पे क्या समझ में आया, Ethiopia is a landlocked country, समुंदर से डायरेक्ट एक्सेस नहीं है इथोपिया का। अब बात करते हैं, हुआ यह है दोस्तों कि रिसेंटली वेस्टर्न इथोपिया में सौ लोगों को मार दिया गया, मैसेके हो गया। मैसेके बहुत कॉमन है इथोपिया में, और ये जो मैसेकरे हुआ ये मेतेगल जोन में हुआ है, बेनीशांगुल गुमूज रीजन में।
और खास बात दोस्तों ये है कि इस रीजन में एक ही दिन पहले अबे अहमद साहब गए थे और वो बोल रहे थे कि एथनिसिटी के नाम पे जो लोग इथोपिया में एक दूसरे को मार रहे हैं ये नहीं होना चाहिए, इस प्रकार के मैसेकरे नहीं होना चाहिए। एथनिसिटी तो एथनिसिटी का जो कॉन्फ्लिक्ट है ना इथोपिया में बहुत हद से ज्यादा खराब है। इतना हिंदू मुस्लिम इंडिया में खून के प्यासे नहीं एक दूसरे के जितना यहाँ पे ये ट्राइब्स एक दूसरे की खून की प्यासी हैं। तो कहीं ना कहीं एथनिक टेंशन बहुत ज्यादा हैं। 80 अलग अलग एथनिक ग्रुप्स हैं इथोपिया में और ये एथनिक ग्रुप्स किसी ना किसी बात पे अपने आप पे लड़ते ही रहते हैं। कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से एक यूनिटी बनी थी इथोपिया में, बट टिग्रे पीपल से लड़ाई मोल के अबे अहमद ने पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है यहाँ पे। तो अब अबे अहमद कोशिश तो कर रहे हैं कि नेशनल यूनिटी को लेके आए इथोपिया के अंदर, लेकिन बहुत प्रॉब्लम हो गई है। और ये जो एथनिक मैसेक्रे हुआ है ना इस बेनी शांगुल गुमूज रीजन मेटेकल जोन में, this is very different from the Ethiopia's northern Tigray region. Tigray region में जो बवाल चल रहा है टीपीएलएफ वर्सेस इथोपियन आर्मी, वो एक अलग कॉन्फ्लिक्ट है। उस कॉन्फ्लिक्ट का इस कॉन्फ्लिक्ट से कोई लेना देना नहीं है जो कि मेतगल जोन में हुआ है। यहाँ पे जो अटैक हुआ है ये अमहरास के अगेंस्ट में हुआ है। अमहरास इथोपिया का सेकेंड पॉपुलस एथनिक ग्रुप है। आपसे एक सवाल है कि मोस्ट पॉपुलस एथनिक ग्रुप कौन सा है इथोपिया का, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। एक हिंट दे देता हूं, जिस एथनिक ग्रुप के मिस्टर अबे अहमद हैं, that is the most popular ethnic group of Ethiopia. Recently और भी यहाँ पे बहुत से अटैक्स देखने को मिले। एक नवंबर को भी फार वेस्टर्न ओरोमिया में एक अटैक हुआ था जहां पे चौवन लोगों की जानें गई, 54 लोगों की लाइफ गई। एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट थी। अर्ली अक्टूबर में बेनीशांगुल गुमुज रीजन में 14 सिविलियंस की जान गई। सितंबर में भी डेडली अटैक हुए थे जिसकी वजह से 300 लोग अपने घरों से उखड़ गए थे। इथोपियन ह्यूमन राइट्स कमीशन ने बोला है कि हालात इथोपिया में बद से बदतर है। जनरल स्टडीज पेपर वन में करंट इवेंट्स ऑफ नेशनल और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंट में ये चीज आपको काम आ सकती है। इथोपिया से रिलेटेड एक डेडिकेटेड क्वेश्चन आ सकता है, कोई डाउट नहीं है इसमें। फिर फाइनल न्यूज की बात करते हैं, UK EU reach post Brexit trade agreement. देखिए भाई, 31 दिसंबर को डेडलाइन खत्म होने वाली थी यूके ईयू की। देखिए ब्रेग्जिट की जो डील है ना, इसकी बातें 2016 से चल रही हैं। फाइनली ब्रेग्जिट हुआ कब? 2019 में। और यह रखा गया कि 31 दिसंबर 2020 में पूरी तरीके से जो ब्रिटेन है वो यूरोपियन यूनियन से बाहर निकल जाएगा। 31 दिसंबर डेडलाइन थी। अभी इस डेडलाइन के चलते ऑलरेडी बहुत सारे इश्यूज हो रहे थे यूनाइटेड किंगडम के बीच में और ईयू के बीच में। फाइनली ब्रिटेन और यूरोपियन यूनियन ने एक डील साइन की 24 दिसंबर को, जिसके चलते न्यू ईयर के बाद एक इकोनॉमिक केओस देखने को नहीं मिलेगा, ब्रेग्जिट टर्मोइल देखने को नहीं मिलेगा। दोनों साइड्स ने एक एग्रीमेंट साइन किया है, एक तरफ ब्रिटेन, दूसरी तरफ 27 नेशन का ब्लॉक, जो कि अब गुड्स में ट्रेड कर सकते हैं without any tariff, without any quota. Finally UK EU से बाहर निकल जाएगा 1 जनवरी को, लेकिन फिर भी जो ट्रेड एग्रीमेंट्स हैं, limited trade agreements, movement of people across UK and other European Union, ये चालू रहेगा।
और आप देखिए ये जो सक्सेस मिली है nine months of tense and testy negotiations के बाद मिली है। ठीक है भाई, कहीं ना कहीं एक समय पे हालात इतने ज्यादा खराब हो गए थे कि बोरिस जॉनसन ओपनली बोल रहे थे कि हम अगर छोड़ भी देते हैं ईयू को, हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आप एक बात करें दोस्तों यहाँ पे, तो भैया साढ़े चार साल पहले ब्रिटेन ने वोट किया था, 52% लोगों ने वोट किया था कि ईयू से बाहर निकलो, 48% ने बोल किया कि हम ईयू में रहना चाहते हैं। यूके के लोगों ने क्या बोला, टेक बैक कंट्रोल, और फाइनली अनाउंस किया गया कि यूके ईयू को छोड़ देगा। अभी किस हद तक ये सही है नहीं सही है वो तो बाद में ही पता चलेगा। यहाँ पे जो सबसे बड़ा ऑब्स्टेकल था ब्रिटेन के सामने ईयू को छोड़ने में, वो था फ्रांस। देखिए ब्रिटेन के बाद अगर यूरोपियन यूनियन में कोई दो सबसे बड़ी इकोनॉमिक ताकतें हैं तो एक है जर्मनी और दूसरी है फ्रांस। फ्रांस की तरफ से सबसे ज्यादा अपोजिशन था when it comes to a trade deal, लेकिन फाइनली जब ये डील साइन हुई है, फ्रांस ने भी बोला है कि भैया ब्रिटेन और ईयू और ईयू के इतने सारे पार्टनर्स, अगर ये सब लोग एक जगह पे बैठ के एक डील साइन कर पाए हैं तो कहीं ना कहीं अपने आप में एक ट्रायम्फ की बात है, एक जीत की बात है। ये फ्रांस की तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है। तीन साल लगे इस बवाल को होने में। फाइनली ब्रिटेन ने जनवरी 2019 में इस स्ट्रक्चर को छोड़ दिया, ईयू को छोड़ दिया, लेकिन उसके बाद बातचीत में काफी समय लगा है और फाइनली क्रैश आउट को अवॉइड कर दिया गया है। अब यहाँ पे प्रॉपर एक ट्रेड एग्रीमेंट होगा जब 31 दिसंबर को ब्रिटेन पूरी तरीके से ईयू को छोड़ देगा। इसके लिए बहुत सारे पॉलिटिकल और निगोशिएशन सेशंस हुए हैं, लंदन में हुए, ब्रुसेल्स में हुए, ब्रुसेल्स बेल्जियम में। कभी-कभी पैंडेमिक के चलते ये जो निगोशिएशन सेशंस हैं ये पोस्टपोन भी करने लगे, बट फाइनली तीन की इश्यूज पे जो भी डिफरेंसेस थे वो सॉल्व होते नजर आ रहे हैं। ये तीन की इश्यूज कौन से? एक तो फिशिंग राइट्स, ठीक है, एक है mechanism for resolving future disputes, तीसरा फेयर कंपटीशन रूल्स। तो पहला फेयर कंपटीशन रूल्स ट्रेड को लेके, लोगों के आने जाने को लेके, दूसरा फिशिंग राइट्स, ये भी बहुत मेजर मुद्दा था, और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा mechanisms for resolving future disputes. देखिए ब्रिटेन अगर ईयू को छोड़ रहा है ना तो आगे बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटीज आने वाली, इतना आसान नहीं होगा। तो जब वो कॉम्प्लेक्सिटीज उठेंगी केस बाय केस, तो कहीं ना कहीं कोई तो एडजुडिकेशन मैकेनिज्म होना चाहिए ना कि ब्रिटेन सही कर रहा है या ईयू सही कर रहा है। इसलिए मैकेनिज्म्स भी प्रॉपर तरीके से डिवाइस किए गए हैं, जिससे आगे आने वाले समय में ब्रिटेन के ईयू को छोड़ने की वजह से कोई लीगल प्रॉब्लम आती है तो उन लीगल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल होंगे। अगर आप इंग्लैंड की बात करिए तो चार मेजर रीजन है इंग्लैंड के, एक है वेल्स, दूसरा स्कॉटलैंड, तीसरा इंग्लैंड और चौथा नॉर्दर्न आयरलैंड। ये जो आयरलैंड है ये ईयू का हिस्सा है, तो आयरलैंड की भी जो प्रॉब्लम्स थी वो यहाँ पे सॉल्व होती नजर आ रही है इस एग्रीमेंट से। General studies paper two international relation में ये चीज़ आपको काम आएगी। Thank you for watching friends, have a great day.